नमस्कार, स्वागत है झारखंड की फटाफट ताजा बड़ी खबरों में। इस वीडियो में देखेंगे झारखंड की तमाम बड़ी अपडेट, काम की खबरें। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कर दीजिए। आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने जारी किया मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा का कार्यक्रम। झारखंड एकेडमिक काउंसिल यानी जैक ने मैट्रिक और इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा का कार्यक्रम जारी कर दिया है। झारखंड बोर्ड की ओर से जारी शेड्यूल के अनुसार इंटरमीडिएट परीक्षा और मैट्रिक परीक्षा 24 मार्च 2022 दिन गुरुवार से शुरू होगी। मैट्रिक के छात्रों का आखिरी पेपर अंग्रेजी का होगा, जो 20 अप्रैल 2022 को आयोजित किया जाएगा। वहीं इंटरमीडिएट का आखिरी पेपर पॉलिटिकल साइंस का 25 अप्रैल 2022 को होगा। झारखंड में मैट्रिक और इंटर की परीक्षा अब एक ही टर्म में होगी। ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव प्रश्न एक साथ पूछे जा सकेंगे या फिर सिर्फ ओएमआर शीट पर ऑब्जेक्टिव सवालों के आधार पर परीक्षा होगी। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग पहले ही ऐलान कर चुका है। पहले मैट्रिक और इंटर की परीक्षाएं दो टर्म में होनी थी। एक से 15 दिसंबर 2021 तक पहला टर्म ऑब्जेक्टिव और एक से 15 मई 2022 तक दूसरा टर्म होना था। छठी जेपीएससी पर झारखंड हाईकोर्ट का बड़ा फैसला, सभी 326 नियुक्तियां रद्द। दोस्तों बड़ी खबर है, झारखंड हाईकोर्ट ने बुधवार को छठी जेपीएससी को लेकर एक बड़ा फैसला सुनाते हुए आयोग के पूर्व में की गई अंतिम नियुक्ति को रद्द कर दिया है, जिसके बाद 326 अधिकारी जो नियुक्ति के बाद अधिकारी बनकर काम कर रहे थे, उनकी नौकरी अब खतरे में पड़ गई है। बताया जा रहा है कि जनरल स्टडीज में अभ्यर्थियों को अपने वर्ग में न्यूनतम अर्हतांक लाने थे, लेकिन आयोग की ओर से इसका सही तरीके से पालन नहीं किया गया। नियमानुसार जनरल स्टडीज में सामान्य वर्ग को 40 प्रतिशत, ओबीसी को साढ़े सैंतीस प्रतिशत, एसटी को बत्तीस प्रतिशत और एससी को बत्तीस प्रतिशत अर्हतांक लाना था। झारखंड हाईकोर्ट ने बुधवार को इस मामले को लेकर महज एक लाइन में अपना फैसला सुनाया और कहा कि पूर्व में सिंगल बेंच का फैसला ही मान्य होगा। इस फैसले के बाद अभ्यर्थियों में जबरदस्त खुशी देखी गई। बड़ी खबर है, झारखंड में नई शराब नीति, शीशे की बोतल में मिलेगी देशी शराब। झारखंड में नई शराब नीति आने वाली है। इस नई शराब नीति में कई चीजें जोड़ी गई हैं। इसे एक अप्रैल से लागू कर दिया जाएगा। उत्पाद विभाग ने शराब नीति का ड्राफ्ट तैयार कर लिया है। नई उत्पाद नीति में act, bar policy, wholesale policy, retail policy और कंट्री लीकर पॉलिसी में परिवर्तन का प्रस्ताव तैयार किया गया है। नई उत्पाद नीति में रिटेल पॉलिसी को भी बदला जाएगा। शराब का खुदरा कारोबार जेएसबीसी।
यानी Jharkhand state beverage corporation limited के माध्यम से होगा। जेएसबीसीएल प्लेसमेंट एजेंसी के जरिए दुकानों का संचालन करेगा। प्लेसमेंट एजेंसियों के लिए सरकार टारगेट फिक्स करेगी। बताया जा रहा है कि नई उत्पाद नीति के तहत कानून में बदलाव किया गया है। शराब की अवैध बिक्री व नकली शराब के व्यापार को नियंत्रित करने के लिए राज्य में लागू कानून में संशोधन करते हुए अवैध और नकली शराब के व्यापार को नियंत्रण, नियंत्रित करने के लिए कठोर सजा का प्रावधान किया गया है। ऑफलाइन ही होगी सीबीएसई दसवीं बारहवीं की परीक्षाएं, सुप्रीम कोर्ट ने खारिज की याचिका। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई और अन्य बोर्ड द्वारा आयोजित की जाने वाली दसवीं और बारहवीं कक्षा की ऑफलाइन बोर्ड परीक्षा रद्द किए जाने की मांग वाली याचिका पर सुनवाई करते, करने से इनकार कर दिया। याचिका खारिज करते हुए शीर्ष अदालत ने कहा कि इस तरह की याचिकाएं गुमराह करती हैं और बच्चों को झूठी आशाएं देती हैं। याचिका में सीबीएसई, आईसीएसई, एनआईओएस के अलावा सभी राज्यों में कक्षा दसवीं और बारहवीं कक्षाओं की बोर्ड की परीक्षाएं शारीरिक रूप से आयोजित कराने पर रोक लगाने की गुहार लगाई गई थी। बड़ी खबर है, पाँच लाख सालाना आय वाले तीस लाख परिवारों के बच्चों को मिलेगा स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड। झारखंड के छात्र अब पैसों के अभाव में उच्च शिक्षा से वंचित नहीं रहेंगे। उनके लिए झारखंड स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना शुरू होगी। तीन मार्च को पेश हो रहे झारखंड बजट में इसकी घोषणा की जाएगी। उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग ने यह प्रस्ताव तैयार किया है। इस कार्ड की लिमिट दस लाख रुपए होगी, जिसे दो या तीन किस्तों में निकाला जा सकेगा। इस पैसे से छात्र किताब और लैपटॉप आदि खरीदने के साथ ही कॉलेज कोचिंग की फीस और हॉस्टल की फीस भर सकेंगे। झारखंड से मैट्रिक और इंटर करने वाले छात्रों को ही इसका फायदा मिलेगा। इसके लिए सबसे बड़ी शर्त यह है कि लाभ लेने वाले छात्र झारखंड का मूल निवासी हो, परिवार की आय पाँच लाख रुपए से कम हो और आयकर रिटर्न न भरता हो। इस योजना के शुरू होने के बाद चिन्हित बैंक छात्रों के नाम से स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड जारी करेगा। इसके लिए किसी गारंटी की, गारंटर की आवश्यकता नहीं होगी। बता दें कि यह राशि छात्रों को दस साल में लौटानी होगी। एक अप्रैल से दोगुनी हो सकती है रसोई गैस की कीमत। रूस और यूक्रेन के बढ़ती टेंशन आम लोगों के लिए मुसीबत खड़ी करने वाली है। वास्तव में रसोई रसोई गैस जल्द ही आम लोगों के बजट को और अधिक बढ़ा सकती है।
रूस और यूक्रेन के बढ़ती टेंशन से वैश्विक स्तर पर गैस की किल्लत देखने को मिल रही है, जिसके कारण से अप्रैल से पका खाना और महंगा हो सकता है। मीडिया की खबरों को माने तो इस वैश्विक गैस संकट का प्रभाव जल्द ही भारत में घरेलू गैस की कीमतों पर दिखाई दे सकता है, जो अप्रैल से दो गुना हो सकता है। वैश्विक संकट के साथ सीएनजी, पीएनजी और बिजली की कीमतों में इजाफा देखने को मिल सकता है। इससे ट्रांसपोर्ट कॉस्ट और इंडस्ट्रीज ऑपरेशनल कॉस्ट खर्च में भी इजाफा देखने को मिलेगी। सरकार के उर्वरक सब्सिडी विधेयक में भी इजाफा देखने को मिल सकता है। कंज्यूमर्स को इन सभी कारकों के प्रत्यक्ष प्रभाव का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, बड़ी खबर है, झारखंड में बहाल होंगे दस हजार शिक्षक, हाई स्कूल के लिए मैट्रिक इंटर कंपलसरी। झारखंड में हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति नियमावली के संशोधन की अधिसूचना जारी कर दी गई है। इसके साथ ही अब नियुक्ति का रास्ता भी साफ हो गया है। हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति नई नियमावली के अनुसार हाई स्कूल में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए झारखंड से मैट्रिक और इंटर पास करना जरूरी हो गया है। बता दें कि इससे पहले अब तक जितनी भी नियुक्तियां हुई हैं वह 2015 में बनाई गई नियुक्ति नियमावली से होती रही है। संशोधित नियमावली में किए गए अहम बदलाव में एक बदलाव यह है कि तीन वर्षीय स्नातक डिग्रीधारी के अलावा पीजी की डिग्री लेने वाले स्टूडेंट्स भी योग्य होंगे। नियमावली की अधिसूचना के अनुसार माध्यमिक स्कूलों में शिक्षक बनने के लिए माध्यमिक स्तर तक जिन विषयों की पढ़ाई होती है उन विषयों को लेकर तीन साल की स्नातक की डिग्री होना जरूरी है। इसके अलावा संबंधित विषय में पीजी की डिग्री के साथ बीएड किए हुए उम्मीदवार भी नियुक्ति के लिए योग्य माने जाएंगे। बड़ी खबर है, व्हाट्सएप ने भारत में लॉन्च किया सेफ्टी इन इंडिया। व्हाट्सएप ने एक समर्पित safety in India resource hub launch किया, जिसमें लोगों को ऑनलाइन सुरक्षित रहने में मदद करने के लिए कई सुरक्षा उपायों के बारे में बताया गया है। इंटरनेट के सुरक्षित उपयोग को बढ़ावा देने के लिए व्हाट्सएप के सप्ताह भर चलने वाले अभियान टेक चार्ज के बाद रिसोर्स हब का शुभारंभ हुआ। व्हाट्सएप ने एक बयान में कहा, हमारे यूजर्स की सुरक्षा व्हाट्सएप पर हम जो कुछ भी करते हैं उसके मूल में है और एक समर्पित safety in India resource hub launch करना यूजर्स को उनकी ऑनलाइन सुरक्षा को कंट्रोल करने के लिए शिक्षित और सशक्त बनाने की हमारी प्रतिबद्धता को दोहराने का एक तरीका है। व्हाट्सएप ने कहा, पिछले कुछ सालों से हमने यूजर्स सुरक्षा और गोपनीयता बढ़ाने में मदद के लिए महत्वपूर्ण उत्पाद में बदलाव किए हैं। लगातार प्रोडक्ट इनोवेशन के अलावा हमने लगातार आधुनिक तकनीकी, artificial intelligent, data scientist, experts और प्रोसेस में भी इन्वेस्ट किया है।
दोस्तों, खबर मौसम की, झारखंड में आज से बदल सकता है मौसम। झारखंड के मौसम में फिर से बदलाव होने की संभावना है। यह मौसम बदलाव पश्चिमी विक्षोभ के कारण होगा। मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि 24 फरवरी से 26 फरवरी तक रांची समेत झारखंड के कई हिस्सों में हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश होगी। इस दौरान मेघगर्जन और वज्रपात भी देखा जा सकता है। मौसम विभाग ने तीन दिनों के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। जनधन खाता धारकों के लिए बड़ी खुशखबरी, हर महीने मिलेगा हजारों का फायदा। जनधन खाता धारकों के लिए बड़ी खबर है। केंद्र सरकार की ओर से जनधन खाता धारकों को हर महीने हजारों रुपए का फायदा दिया है। अगर आपने भी जनधन अकाउंट खुलवा रखा है तो चेक कर लें कि आपको यह फायदा मिल रहा है या नहीं। सरकार ने देश के गरीबों और जरूरतमंद लोगों में बैंकिंग सुविधाओं का विकास करने के लिए इस योजना की शुरुआत की थी। बता दें कि जनधन खाते के तहत अगर आपके अकाउंट में जीरो बैलेंस है, तब भी आपको पूरे दस हजार रुपये तक की मदद बैंक की ओर से मिल सकती है। सरकार की ओर से बैंक के ग्राहकों को इस खाते पर दस हजार रुपये ओवरड्राफ्ट की सुविधा देता है। बैंक की ओर से ग्राहकों को पहले केवल पाँच हजार रुपये तक के ओवरड्राफ्ट की सुविधा दी जाती थी, लेकिन बाद में इसको बढ़ाकर दस हजार कर दिया गया था। इसके अलावा आप दो हजार रुपये तक के ओवरड्राफ्ट की सुविधा बिना किसी शर्त के ले सकते हैं। देश में 24 घंटे में 15,102 कोरोना के नए मामले, 278 हुई मौत। देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना के 15,102 नए मामले सामने आए हैं। इकतीस हजार तीन सौ सतहत्तर मरीज रिकवर हुए हैं, जबकि 278 लोगों की कोरोना से इस दौरान मौत हुई है। वहीं सक्रिय मामले यानी इलाज करा रहे मरीजों की संख्या में सत्रह हजार आठ सौ सैंतालीस की कमी आई है। इससे एक दिन पहले सोमवार को तेरह हजार तीन सौ अड़तालीस नए मामले मिले थे और 235 लोगों की मौत हुई थी।